Hello friends, welcome to TradeStar.
आज हम engineersindia शेयर का।
ब्रोकरेज रिपोर्ट को कवर करेंगे, उसके साथ उसका Technical Chart भी एनालिसिस करेंगे, कौन सा लेवल में इस स्टॉक में हमको एंट्री करना है और प्राइस के लिए कौन सा लेवल है important support and resistance level. उससे पहले अगर अभी तक आप TradeStar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। जैसे कि आपके सामने अभी प्रभुदास लीलाधर ब्रोकर का उसका Research Report ओपन हुआ है। प्रभुदास लीलाधर ब्रोकर जो है यहाँ पे Target प्राइस दिया है ई I L का 129। उसका बोलना है कि आने वाले टाइम में इसे सेल्स और पैट एंड ई पी एस पे ग्रोथ की वजह से यहाँ पे उसका प्राइस 129 तक जा सकता है आने वाले फाइनेंशियल ईयर में। तो जो इस Target जो है ई I L के लिए प्रभुदास लीलाधर ब्रोकर ने दिया है, क्या चार्ट में इस 29 का Target को जस्टिफाई कर रहा है कि नहीं चार्ट, और क्या कौन सा लेवल में हमको एंट्री करना है, क्या इस लेवल में एंट्री करना है ना कौन सा लेवल रहेगा जहां पे प्राइस सस्टेन करने के बाद हमारे लिए एक सेफ एंट्री रहेगा। यहाँ पे risky player and safe player दोनों के लिए हम chartanalysis करेंगे, कौन सा लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। तो अभी चलते हैं चार्ट में देखते हैं। देखिए अभी आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है, engineersindia का चार्ट ओपन हुआ है, और जो यहाँ पे मैं टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया हूँ मंथली, क्योंकि हम पहले लॉन्ग टर्म चार्ट देखेंगे मंथली में, उसके बाद वीकली में, उसके बाद डेली में हम डिसाइड करेंगे क्या करना है। तो अगर मंथली टाइम फ्रेम में आप देखेंगे तो देखिए ये जो लेवल है प्राइस, ये जो लेवल है 2004 का, 2004 से प्राइस एक ट्रेंड लाइन के आसपास हमेशा से सपोर्ट ले रहा था। लगभग ये जो ट्रेंड लाइन है 16-17 इयर्स का, और कोविड की वजह से इस ट्रेंड लाइन को प्राइस यहाँ पे ब्रेकडाउन किया। और ब्रेकडाउन करने के बाद अगर कभी भी टेक्निकली कोई भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट को प्राइस ब्रेकडाउन करता है, ब्रेकडाउन करने के बाद वो जो एग्जैक्टली जो सपोर्ट लेवल है अभी के लिए प्राइस के लिए act as a important resistance level. और यहाँ पे ऐसा ही हो रहा है, इस लेवल के आसपास देखिए प्राइस को रेजिस्टेंस मिल रहा है, लगभग 1.5 इयर्स हो गया है, उसके ऊपर प्राइस सस्टेन नहीं कर पा रहा है। तो अभी हमको क्या करना है, क्या जो प्रभुदास लीलाधर ब्रोकर जो Target प्राइस है 129 के लिए अभी बाय कर सकते हैं ना, कौन सा लेवल में हमको एंट्री करना है। तो देखिए अगर आप अग्रेसिव प्लेयर है, क्योंकि यहाँ पे मंथली टाइम फ्रेम में एक हैमर बना है, जैसे ही हैमर का हाई क्रॉस करेगा मतलब 76.5 के ऊपर प्राइस जाएगा, तो इस हैमर का यहाँ पे हाई बना है 76.5, जब इसके ऊपर जाएगा और 5 से 10 मिनट सस्टेन करेगा उसके बाद आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं अगर आप अग्रेसिव प्लेयर है। उसी केस में आपको स्टॉप लॉस देना है इस हैमर का लो जो कि 67 है, तो 67 के नीचे आपको स्टॉप लॉस देकर लगभग आपको 10 पॉइंट का रिस्क बन रहा है, यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं अगर प्राइस 77 के ऊपर चला जाता है तो।
इस सिनेरियो को आप कंसीडर कर सकते हैं अगर अग्रेसिव प्लेयर है तो। अगर आप डिफेंसिव प्लेयर है और सेफ प्ले करना चाह रहे हैं तो आपको वेट करना है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर प्राइस सस्टेन करने का और क्लोजिंग करना है दो दिन मिनिमम, और वो जो लेवल रहेगा 85 का। जब तक प्राइस 85 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दे रहा है तब तक आप वेट कर सकते हैं अगर आप सेफ प्लेयर है, क्योंकि हाई प्रोबाबिलिटी है कि यहाँ से प्राइस को रिजेक्शन मिलके नीचे की तरफ प्राइस आ सकता है। तो आपको 85 का क्लोज का वेट करना है अगर आप डिफेंसिव प्लेयर है तो। तब तक प्राइस में कुछ बड़ा मूवमेंट आने वाला नहीं है जब तक प्राइस 85 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दे रहा है। अभी मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ। देखिए वीकली टाइम फ्रेम भी ऐसा हालत है, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे एक बना है इनडिसिसिव कैंडल, मतलब डोजी बना है वीकली टाइम फ्रेम पे, इसीलिए आप इसी डोजी का लो देकर आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अग्रेसिव प्लेयर है नहीं तो अगर डिफेंसिव है आपको क्लियरली वेट करना है जब तक प्राइस 85 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दे रहा है तब तक आपको एंट्री करना नहीं है अगर आप सेफ प्ले करना चाह रहे हैं। लेकिन अग्रेसिव प्लेयर के लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, अगर इस डोजी का लो कटेगा तो यहाँ पे आप स्टॉप लॉस देकर एग्जिट कर सकते हैं जो कि 67 का। आपके लिए 67 का जोन जो अग्रेसिव प्लेयर है ये है स्टॉप लॉस, लेकिन जो सेफ प्लेयर है वो 85 के ऊपर कुछ सोच सकते हैं। उसके बाद अभी मैं आपको डेली टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ और यहाँ पे मैं 200 का मूविंग एवरेज लगाता हूँ। देखिए 200 का मूविंग एवरेज ये है, क्योंकि मेरा स्टाइल ट्रेडिंग स्टाइल ये है कि जब तक प्राइस 200 के मूविंग एवरेज के ऊपर सस्टेन नहीं करता है तब तक मैं उसको बियरिश मानता हूँ। तो यहाँ पे प्राइस तो ऑलरेडी 200 है मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा है, तो इसकी वजह से प्राइस में ज़्यादा एवरी बाउंस में सेलिंग आ सकता है। तो यहाँ पे जो देखिए, यहाँ पे जो 200 का मूविंग एवरेज का जो लेवल है यहाँ पे वो रहेगा 77, 78 के आसपास। अगर 85 के ऊपर प्राइस एक्शन ऐसा बनकर इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है तो ये जोन जो 85 का जोन है अच्छा बाइक जोन रहेगा अगर उसके ऊपर जाएगा तो। नहीं तो आपको इस जो हमर बना है मंथली टाइम फ्रेम में उसको कंसिडर कर सकते हैं। वहाँ पे अगर हमर में सस्टेन नहीं किया, प्राइस नीचे आ गया, तो ये जोन जो है वैल्यू बैंक जोन रहेगा, यहाँ पे रहेगा 65 के आसपास। अगर यहाँ पे प्राइस आ जाता है करेक्शन वजह से, यहाँ पे आप इजीली बाय कर सकते हैं 65 के आसपास। ये सबसे अच्छा जोन ये रहेगा, 60 से 65 का जोन है, अच्छा बाइंग जोन रहेगा, यहाँ पे आप बाय कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। और यहाँ पे अगर मेरा जब तक प्राइस 85 के ऊपर नहीं जा रहा है तब तक मुझे 129 का Target मुझे नहीं लग रहा है कि आएगा। उसके ऊपर सस्टेन करने के बाद बहुत ही कम टाइम के अंदर 129 का Target आ सकता है। आपके लिए अभी इंपॉर्टेंट जोन क्या हो गया, अग्रेसिव प्लेयर है यहाँ से बाय कर सकते हैं 67 का स्टॉप लॉस देकर। अगर आप सेफ प्लेयर है इधर 85 के ऊपर क्लोजिंग देगा तभी बाय करना है, नहीं तो 60 से 65 के आसपास आएगा तभी बाय करना है। सेफ प्लेयर के लिए इस जोन के ऊपर फोकस करना है, एबव 85 और 65 के आसपास अगर आएगा तो इस दोनों के लेवल के ऊपर सेफ प्लेयर को फोकस करना है और अग्रेसिव प्लेयर इस लेवल में बाय कर सकते हैं stop loss of 67। I hope कि आप समझ पाए होंगे। कुछ डाउट है तो वीडियो नीचे कमेंट कीजिए। और जो जो प्रभुदास लीलाधर ब्रोकर का जो ब्रोकरेज रिपोर्ट है मैं टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा, वहां पे जाकर आप पूरा ब्रोकरेज रिपोर्ट को पढ़ सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.